कितना थक गई हूँ। जी चाहता है आँखें बंद करके सो जाऊँ, पर पर नींद भी तो नहीं आती। मन घूम फिर कर बार बार उन्हीं यादों से जा लिपटता है जिन्हें मैं चाह कर भी नहीं भुला पाती। लोग समझते हैं हमारे पास पैसा है, इज्जत है, भगवान के दिए दो बच्चे भी हैं, पर पर कोई नहीं जानता सब कुछ होते हुए भी अंदर कितना सूनापन है, कितनी कड़वाहट है, कितनी तड़पन है। कहाँ से शुरू हुआ ये सिलसिला जिसने हमें एक दूसरे से इतनी दूर ला पटका कि मुड़कर लौटने के सारे रास्ते बंद हो गए हैं। शायद तब से जब जब रवि दस साल का था और रेखा चार साल की, या या उससे भी पहले से। हाँ। आया? आया?
आई मैम साहब।
अ, देखो बेबी को ठीक वक्त पर दूध और फ्रूट जूस दे देना, मैं जरा देर से वापस आऊँगी।
हम्म। क्यों मैम साहब, आज लंच पर नहीं आएँगी क्या?
नहीं, क्यों?
अ, कुछ नहीं, बेबी की तबीयत जरा नरम हो रही है, बहुत चिड़चिड़ी हो गई है, ऊपर से रवि बाबा भी बहुत मारपीट करता है।
अरे तो तुम क्या खड़ी खड़ी तमाशा देखती रहती हो?
मैम साहब मेरे भी दो ही हाथ हैं यहाँ, दूध और जूस बनाऊँ क्या बेबी को पकड़ूं? हाँ?
हो,
रवि बाबा स्कूल से आके इतना उद्धम मचाता है कि एक मिनट भी बैठने को नहीं देता है।
तुम शिकायत कर रही हो?
हम गरीब लोग क्या शिकायत करेंगे मैम साहब, पर आपको घर में नहीं देख के बाबा ऐसा तूफान खड़ा करता है कि पूछिए मत। बेबी भी अब बड़ी हो गई है, आपको पहचानती ना, इसके लिए आपके जाने के बाद बहुत रोती है, सारे घर में आपको ढूंढती फिरती है।
हम्म, तुम्हारा मतलब है मैं घर में बैठी रहूँ और तुम घूमने निकल जाओ, क्यों?
नाराज क्यों होती है मैम साहब, मैं तो भले के लिए कह रही हूँ, नहीं तो मुझे क्या पड़ी है। दोनों बच्चे सारा दिन दुखी होते हैं इसलिए कह दिया।
अब ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं, समझी? तुम्हें इन्हीं बच्चों की देखभाल के लिए रखा है, जबान लड़ाने के लिए नहीं, समझी? जाओ अपना काम करो।
हम्म।
हम्म, चलिए मुझे समझाने।
हे भगवान, कहो भले की तो लगेगी बुरे की, अपने को क्या पड़ी है, हैं? मारे के जिए। हम्म। सुबह से फैशन बनाया और निकल पड़ी, हमारे बोते पे औलाद पैदा करी, न जाने माँ का दिल है कि पत्थर। ले बेबी अब चुपचाप बैठ जा, ज्यादा हैरान किया तो ठीक नहीं होगा, कह देती हूँ। हाँ।
सुबह से काहे की बड़बड़ लगा रखी है तूने? अरे गला सूख जाएगा। आ, बोल चाय पिएगी या कॉफी? आ, बोल गर्मा गर्म बनाता हूँ तेरे लिए। साथ में पकौड़ी लेगी या अंडों का टोस्ट?
अरे चुप, सुबह सुबह लाइन मारने की जरूरत नहीं है, बड़ी फुर्सत है ना मुझे काफी पीने की। मेम साहब तो सज धज के निकल गई, अब मारो इन पिल्लों से सिर।
ए, तो क्या फुकट का सौ रुपया मारना चाहती है तू?
क्या <laughs> करता है, हैं? सौ में आजकल आया मिलती है कहीं, ताश में हजारों उड़ा देंगी, पर हम गरीबों का पेट काट कर बड़ी खुशी मिलती है उसे। अभी नई नई अमीर हुई है ना, जी तो इतना सा है, बड़ी मेम साहब बनी फिरती है। हम्म, जा बना चाय पकौड़े, इतने में मैं बेबी को तैयार करती हूँ।
अभी ले।
उद्यमी के आने से पहले चार घड़ी चैन से बैठ लेंगे, आते ही नाक में दम कर देंगा। मुझे नौकरी मिली कि मैं इस घर को लात मारी।
अरे अरे तो क्या हमें छोड़कर चली जाएगी तू?
चुप होता है क्या नहीं?
अच्छा तो अब हम नहीं बोलेंगे, पर रानी जरा इतना तो बता दो कि दोपहर को आप लंच पर क्या खाओगी? मटन बिरयानी, पुलाव, कोरमा। आज तुम्हारी हमारी तरफ से दावत है।
<laughs> अरे जा अपना काम कर, बड़ा आया दावत देने वाला। चल बेबी चल चल, चुपचाप ना धोले। आगे चल ना, चुप, टाई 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 करती रहती है रोतड़ी कहीं की। चल, चल।
मम्मी मम्मी
ले उद्यमी आ गया।
आ, आ गए बाबा, आओ आओ आओ। बाबा चलकर खाना खा लो आप।
मम्मी कहाँ है?
मम्मी बाहर गई हैं, आज वो वहीं खाना खाएंगी।
ये रोज रोज मम्मी कहाँ चली जाती हैं?
बाबा ये तो आप उन्हीं से पूछना, अभी तो चलकर आप खाना खा लो। आओ।
नहीं खाना है मुझे, मैं हर दिन अकेले नहीं खाऊंगा। गंदी मम्मी,
अरे बेटे देखिए कितना बढ़िया खाना बना है। चलिए चलिए, अच्छे बच्चे जिद नहीं करते। आ, आ।
अरे तू काई को मस्का मारता है, नहीं खाता तो मत खाने दे, हैं? जब भूख लगेगी अपने आप खा लेंगा।
अरे लेकिन
हैं, बड़ा सर चढ़ा रखा है इसको तो।
बदतमीज कहेगी, निकल जा यहाँ से।
ए, ए, का?
तू अपने आप को समझती क्या है?
अरे काय बोलता है?
जब देखो बक बक, अभी निकल
अरे
अरे
निकल निकल
अरे छोड़ मेरे बाल, मैं
अरे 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 बाबा, अरे
निकल, नहीं छोड़ूंगा
मारूंगी तेरे को,
अरे
नहीं छोड़ूंगा,
ऐसा
बाबा उसका
निकल।
मारेंगी हड्डी तोड़ेंगी तेरी।
बाबा उसका बाल तो छोड़। अरे बाबा छोड़, अरे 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 छोड़ छोड़ छोड़ो छोड़ो, अरे बाबा, अरे बाबा छोड़ो छोड़ो छोड़ो।
अरे छोड़ता क्या नहीं? हाँ?
मम्मी मम्मी, मैं अपनी क्लास में फ़र्स्ट आया हूँ, देखिए मेरी रिपोर्ट कार्ड।
हाँ? अरे मेरा राजा बेटा कितना होशियार है। शाबाश मेरे बेटे, I am very proud of you.
पर मम्मी, तुम आज स्कूल क्यों नहीं आई?
हाँ?
सब लड़कों की मम्मी आई थी।
ओ सॉरी बेटे।
मैंने इतनी मेहनत की, फ़र्स्ट आया और तुम मेरे स्कूल तक नहीं आ सकती। पापा भी कभी नहीं आते।
अच्छा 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 अच्छा, नहीं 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 नहीं, गुस्सा छोड़ो बेटा, गुस्सा छोड़ो। आज शाम को हम तुम्हारे फर्स्ट आने की खुशी में तुम्हें बाहर खाना खिलाने ले जाएँगे, ठीक है? और तुम्हें जो भी पसंद हो खूब जी भर कर खाना।
ओ थैंक यू मम्मी. पापा को फ़ोन कर दो, आज जल्दी घर आ जाएँ।
अच्छा बाबा, अच्छा अभी करती हूँ। अब तो खुश हो ना?
अभी करो मेरे सामने।
अच्छा अच्छा करती हूँ। Hello, please may I speak to mister Chaudhary?
Hello Chaudhary है?
हाँ हाँ, सुनो, मैं शीला बोल रही हूँ।
हाँ।
वैसा है शाम को ज़रा जल्दी घर आ जाना।
क्यों, क्या हुआ?
रवि अपनी क्लास में फर्स्ट आया है और वो हम लोगों से बहुत नाराज़ है।
अच्छा।
दोनों में से कोई भी रिपोर्ट लेने नहीं पहुंचा। मैंने उसे बाहर खाना खिलाने का वादा किया है।
नहीं नहीं, मैं नहीं आ सकूँगा।
हाँ?
हम्म।
क्यों नहीं आ सकोगे?
अरे भाई, शाम को सानी साहब की कॉकटेल पार्टी है।
अब देखो भाई, वो कॉकटेल में तुम चले जाना, बच्चों को मैं ले जाऊंगी।
और तुम्हें साथ चलना ज़रूरी है, तुम समझती क्यों नहीं?
ओह, क्या मुसीबत है, रोज रोज की पार्टियां, मेरे न जाने से क्या फर्क पड़ जाएगा?
तुम समझती क्यों नहीं? बिज़नेस की बात है भाई।
लेकिन राजीव, बच्चों के लिए भी थोड़ा वक्त निकाल लिया करो।
ओफो, मैं तुमसे कह रहा हूँ कि तुम्हें साथ चलना है।
ओके ओके, चलूंगी बाबा चलूंगी, इतना क्यों भड़क रहे हो फोन पर?
मैं भड़क रहा हूँ या तुम मेरी बात को समझने की कोशिश करो।
अब पता है पता है, तुम्हारे लिए वक्त और बिजनेस बहुत कीमती है। Okay Bye.
bye.
क्या कहा मम्मी?
बेटे, I am again very sorry, एक वो बहुत ज़रूरी पार्टी में जाना है। देखो राजी, तुम्हें फिर किसी दिन ले चलेंगे। हाँ
मुझे नहीं चाहिए तुम्हारा खाना। तुम गंदी हो, तुम मुझे प्यार नहीं करती।
रवि,
मैं तुमसे बात नहीं करूँगा, कभी नहीं, कभी नहीं।
नहीं बेटे, नहीं बेटे, रवि मेरी बात तो सुनो राजा, मेरी बात सुनो बेटे।
तुम दोनों नहीं सुनूँगा, नहीं सुनूँगा।
रवि ऐसे गुस्सा नहीं होते बेटे, मेरी बात सुनो र, र, रवि। राजी,
हम्म।
मुझे तुमसे कुछ कहना है। न जाने क्यों कभी-कभी लगता है जैसे सब कुछ होते हुए भी कुछ गलत हुआ जा रहा है। तुम बच्चों को, घर को थोड़ा वक्त भी नहीं दे पाते।
देखो शीला, मैं बहुत थक चुका हूँ। रात के एक बजे मेरे पास घर, गृहस्थी और बच्चों की ज़िम्मेदारी डिस्कस करने के लिए न वक्त है न इच्छा।
पर इतना याद रखो, ये बंगला, ये कार, ये नौकर चाकर अलाउद्दीन के चराग ने नहीं दिए। इन सब की कीमत चुकाई है मैंने।
इतनी बड़ी कीमत कि इंसान अपनों से दूर होता जाए, सब कुछ बिखरता चला जाए।
हाँ, जब सब कुछ अपने पास हो तो फिलॉसफी झाड़ना बहुत आसान हो जाता है। शीला, वो दिन शायद तुम भूल गई हो जब हमारे पास कुछ भी नहीं था और उठते बैठते तुम्हें लगता था हर कोई तुम्हारी गरीबी का मजाक उड़ाता है, अपमान करता है। आज आज पंद्रह साल की दम तोड़ मेहनत से सब कुछ जुटा लिया है मैंने तुम्हारे लिए, बच्चों के लिए।
ओह,
अब किस बात की शिकायत कर रही हो तुम?
हाँ राजी, तुम ठीक कह रहे हो। किस बात की शिकायत कर सकती हूँ मैं? नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं भूली हूँ मैं। सब याद है। वो छोटी छोटी नोक झोंक और बड़ी बड़ी लड़ाइयाँ, सब याद है अच्छी तरह।
<laughs> क्यों बेगम, ये मुंह क्यों फूला हुआ है आपका? देखो भाई, बड़ी जोर से भूख लगी है हमें, जल्दी से चाय बनाओ और देखो ये गर्मा गर्म समोसे लाया हूं मैं।
मुझे नहीं खाने तुम्हारे समोसे।
आहा हा हा हा, अरे भाई अचानक ये समोसों से इतनी बेरुखी किस लिए? और हमसे अदावत
छोड़ो ना, मुझे चाय बनानी है।
बन जाएगी, बन जाएगी, पहले हमारी बात तो सुनो।
बन के अपने आप जाएगी। कोई नौकर बैठा है क्या जिसे आवाज लगा दोगे?
शीला, शी, शीला ये ये बात बात पर तानेबाजी किस लिए करती हो? तुमने आंखें खोलकर मुझसे शादी की थी। तुम अच्छी तरह जानती थी कि मेरे पास इस छोटी सी नौकरी के अलावा कुछ भी नहीं है।
I am I am sorry Rajendra, I did not mean to hurt your feelings. हाँ, मैंने आंखें खोलकर अपनी मर्जी से तुमसे शादी की है, पर पर कभी कभी दूसरों का बर्ताव इतना चुभ जाता है कि मन कड़वाहट से भर जाता है।
हम्म, तो आज फिर किसी रिश्तेदार या सहेली से मिलकर आ रही हो?
वो रेनू ने आज बहुत बड़ा लंच दिया था, मुझे भी बहुत जोर देकर आने को कहा।
I see.
मैं चली गई। वहाँ वहाँ सबने मुझे इतना इग्नोर किया कि
Sheela, Sheela please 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 stop it. तुम समझती हो रेनू ने तुम्हारा अपमान करने के लिए तुम्हें बुलाया था? अरे वो कभी इस तरह का बर्ताव नहीं।
हाँ हाँ सब अच्छे हैं, मैं ही तो बुरी हूँ।
नहीं नहीं नहीं, तुम सबसे अच्छी हो शीला, अच्छी हो सबसे। पर तुम क्यों एक मिनट के लिए भी नहीं भूल पाती कि तुम एक बहुत मामूली आदमी की बीवी हो? ये कॉम्प्लेक्स तुम।
कहना बहुत आसान है राजी, लोगों की निगाहें एक मिनट को भी तो नहीं भूलने देती कि हम उनसे छोटे हैं।
शीला, शीला भगवान के लिए कोई दूसरी बात करो। I am I am sick of this.
राजी राजी, बात बदलने से कुछ हल नहीं होगा।
मैंने तय कर लिया है, मैं भी नौकरी करके कुछ पैसा कमा कर लाऊँगी।
क्या? हम्म पैसा, स्टेटस, इनके सिवाय कुछ भी तुम्हारे दिमाग में नहीं आता। वैसे तुमने मुझसे लव मैरिज की है। अपनी गरीबी का जितना एहसास मुझे इस लव मैरिज के बाद हुआ है, उतना ज़िंदगी के 25 लंबे वर्षों में कभी नहीं हुआ। शायद शायद तुम्हें अपने मां बाप की बात मान लेनी चाहिए थी। हाँ, शायद उन्होंने ठीक ही कहा था।
देखो शीला, भावनाओं में बहकर ऊँची ऊँची बातें करना आसान है, लेकिन जब असलियत सामने आएगी तो चक्कर खा जाओगी। हम तो तुम्हारे भले के लिए ही
डैडी, मैं बीस साल की पढ़ी लिखी लड़की हूँ, कोई दूध पीती बच्ची नहीं। मुझे मालूम है मैं क्या कर रही हूँ।
खाक मालूम है क्या कर रही है। पढ़ लिख कर माँ बाप से जबान लड़ाना ही सीखा है या कोई अकल की बात भी। अरे जितनी उसकी तनख्वाह है उससे ज़्यादा तो तेरा चाय पानी का खर्च है।
मैं उतने में ही काम चला लूँगी मम्मी।
हम्म, चला चुकी उतने में काम। जैसी तेरी आदतें और स्वभाव है तू उस गरीब का सुख चैन भी बर्बाद कर देगी।
बड़ी ऊँची राय है तुम्हारी अपनी बेटी के बारे में।
अजीब पूत के पाँव पालने में ही दिख जाते हैं। देख शीला, ये प्रेम का चक्कर तुझे ले डूबेगा। हमने तेरे लिए बहुत अच्छा लड़का ढूंढा है, लाखों का बिज़नेस है उसका।
हाँ? वो इडियट मोहन जिसे खाक धूल की अकल नहीं, बिज़नेस उसकी है उसके बाप की। अरे ऐसा बना बनाया बिज़नेस को राजेंद्र को दे दे तो लाख के चार लाख तो दो दिन में करके दिखा देगा। हाँ? देखा नहीं कितना स्मार्ट है।
जिसके इशारों पर तुम जैसी स्मार्ट लड़की नाच रही है, वो खुद स्मार्ट कैसे नहीं होगा?
ओह डैडी,
पर उसे कौन बना बनाया बिज़नेस दे देगा? घर वालों के नाम पर एक विधवा माँ को छोड़कर उसका और है ही कौन?
डैडी मुझे उसके घर वालों से कुछ लेना देना नहीं है। मुझे राजेंद्र से शादी करनी है और मैं करके रहूँगी।
अगर तूने कुएँ में छलांग लगाने की ठान ही ली है तो तेरी मर्ज़ी, पर इतना कह देती हूँ, उस टटपुंजे से शादी करके तू कभी सुखी नहीं रह सकती। फिर हमारे पास रोती हुई मत आना, समझी?
हाँ हाँ नहीं आऊँगी, कभी नहीं आऊँगी।
हम अपने हाथों से तेरा ब्याह उसके साथ हरगिज नहीं करेंगे। आखिर आखिर हमारी भी तो कोई इज़्ज़त है या नहीं?
ठीक है, आप अपनी इज़्ज़त संभालते रहिए। समझ लीजिए मैं आपके लिए मर गई। मैं मैं आज ही कोर्ट में जाकर सिविल मैरिज कर लूँगी। देखती हूँ कौन रोकता है मुझे।
अपनी जिद से ज़िंदगी तबाह करनी है तो कौन तुझे रोक सकता है?
पर याद रखना शीला, एक दिन बहुत पछताएगी तू।
शायद उन्होंने ठीक ही कहा था। मैंने राजेंद्र से लड़ झगड़ कर नौकरी कर ली। उसे लगा मैंने उसे ललकारा है बड़ा आदमी कहलाने के लिए।
राज़ी, ये मेरी पहली पे है, बोलो तुम्हारे लिए क्या लाऊं?
<laughs> मुझे कुछ नहीं चाहिए। अपने लिए ही वो सब ले आओ जो मैं तुम्हें नहीं दे सका हूँ।
हम्म, झगड़ा करना चाहती हो? <laughs> नाराज हो अभी तक?
मेरी क्या मजाल कि मैं झगड़ा करने की हिम्मत करूँ? तुमने अपनी मर्ज़ी से नौकरी की है, उससे अपनी जरूरतें पूरी करो। मुझे जो मिलता है मैं उसी में खुश हूँ।
देखो राजी, तुम दफ्तर से जितना काम करके आए हो उतना मैं भी करके आई हूँ। इस वक्त सीन खड़ा करने की ना मुझमें ताकत है ना इच्छा। तुम्हें मेरे पैसे छूने से परहेज है तो यही सही, पर मुझे नहीं मालूम था तुम्हारा दिल इतना छोटा है।
अब तो मालूम हो गया ना कि छोटे लोगों का दिल भी छोटा होता है और उसमें आप जैसे बड़े लोगों की इच्छाएँ, फरमाइशें, जरूरतें संभालने के लायक न जगह होती है और न कोई।
तुम कहना क्या चाहते हो?
यही यही कि मेरी और तुम्हारी इन छोटी छोटी नौकरियों से कुछ नहीं होने वाला, कुछ नहीं होने वाला। हम लोग दिन भर दूसरों की जी हुजूरी करेंगे और शाम को घर आके लड़ना शुरू कर देंगे। ना मुझे चैन मिलेगा और ना तुम्हारे सपने पूरे होंगे। ऐसी ऐसी अधूरी और फ्रस्ट्रेशन भरी ज़िंदगी जीने से फ़ायदा क्या है?
उसके सिवाय चारा भी क्या है?
है शीला, है। मैं नौकरी छोड़ दूँगा, बिज़नेस करूँगा, इतना पैसा कमाऊँगा, इतना पैसा कमाऊँगा कि तुम सिर से पैर तक पैसों में डूब जाओगी। यही चाहिए ना तुम्हें?
राजी प्लीज, भगवान के लिए उल्टे सीधे आरोप मत लगाओ मुझ पर। अगर मुझे पैसे से इतना ही प्यार होता तो मैं तुमसे शादी करती।
अब तो अपनी भूल महसूस कर रही हो ना? लेकिन घबराओ नहीं शीला, मैं तुम्हारी ये गलती सुधार दूँगा। मैं तुम्हारे सब सपने पूरे करूँगा। फिर न तुम्हें नौकरी करने की ज़रूरत पड़ेगी, न दूसरों के सामने अपने को छोटा महसूस करने की।
ओफो, तुम तो ऐसे कह रहे हो जैसे पैसे से सारा सुख मुझे मिलने वाला, तुम्हें नहीं।
<laughs> मैं तो यूँ भी खुश था शीला, ये छोटी सी नौकरी और तुम्हारा प्यार मुझ जैसे अदना आम आदमी के लिए काफ़ी था। लेकिन तुमने तुमने मुझे कुछ ही दिनों में समझा दिया शीला कि सुखी होने के लिए पैसा कितना ज़रूरी है। उसके बिना प्यार, जीवन सब सब अधूरा है, अधूरा।
राजी, आज शाम को जल्दी आ सकोगे?
हम्म नहीं, आज कलकत्ता से मिस्टर कुमार आ रहे हैं, उन्हें लेने एयरपोर्ट जाना है। और उसके बाद बहुत से लोगों को बाहर होटल में डिनर पे बुलाया है। बारह एक बजे से पहले तो क्या ही लौट पाऊँगा।
ओह राजी, क्या तुम एक शाम भी अपने बीवी बच्चों को नहीं दे सकते? बिजनेस, पैसा, इसके अलावा भी तो।
शीला, सुबह सुबह ये सब शुरू मत करो प्लीज़।
सारा दिन इतनी दौड़ धूप और काम होता है कि तुम्हें एक दिन करना पड़ जाए ना तो दिमाग खराब हो जाएगा तुम्हारा। कम से कम घर में तो शांति से बैठने दो मुझे।
हाँ हाँ, मुझसे बात करने में तुम्हारी शांति नष्ट होती है और दफ्तर की उन छल छबीली लड़कियों से बात,
भगवान के लिए उल्टी सीधी बकवास बंद करो अपनी। अरे मैं पूछता हूँ क्या चाहिए तुम्हें? हुँ? रुपया, पैसा, रुतबा, जो चाहिए था सब तो मिल गया तुम्हें।
इसके सिवाय और कुछ नहीं है। प्यार, अपनापन।
<laughs> Look look who is talking this? प्यार, अपनापन। <laughs> शीला डियर, तुम शायद उन लोगों में से हो जो कभी भी खुश नहीं रह सकते। जब मैं रात दिन तुम्हारे प्यार में, तुम्हारी आँखों के पैमाने में डूबा रहता था, तो तुम हर मौके, हर कदम, हर अवसर पर याद दिलाती थी कि केवल प्यार से पेट नहीं भर पाता। पेट भरने के लिए चाहिए पैसा, इज्जत। और आज, आज ये सब तुम्हारी जेब में है तो तुम प्यार मोहब्बत की दुहाई दे रही हो।
राजी प्लीज,
दरअसल, दरअसल तुम बहुत लालची हो Sheela. You want to have your cake and eat it too. पर, पर लालची इंसान कभी सुखी नहीं रह सकता, और यही तुम्हारी ट्रेजेडी है।
मेरे दोष गिनाने में तुम ये भी भूल गए राजी कि आज हमारी मैरिज एनिवर्सरी है।
हाँ?
आज के दिन तुम अपना हक मांग सकती हो ना?
अब, अब, oh God, I, I am very sorry sweetheart. पर, पर आज के दिन अगर तुम ये कह सकती हो कि मैं दफ्तर की लड़कियों पर फिदा हूँ, तो, तो मैं भी कुछ उल्टा सीधा बक गया हूँ, तो, तो उसे माफ करना। विश्वास रखो शीला, मैं तुम्हारा हूँ, सिर्फ तुम्हारा। पर शीला, मेरे पास ना अपने लिए वक्त है, ना तुम्हारे लिए, और ना बच्चों के लिए।
राजी,
तुम्हारे पास पैसा भी है, वक्त भी है। Try to make the best of it. Not many people have it.
मेरे पास वक्त भी था, पैसा भी, बच्चे भी और पति भी, फिर भी लगता था सब कुछ बिखरा जा रहा है। रेखा, मैं चार दिन से देख रही हूँ तुम सुबह निकल जाती हो और रात गए घर में घुसती हो। ये कौन सा तरीका है?
अरे आपने अब नोटिस किया मम्मी? ये तो बहुत पुराना तरीका है। आप चार दिन से बाहर नहीं गई क्यों?
चार दिन से मेरी तबीयत कितनी खराब है, पर इस घर में किसी ने एक बार भी पूछा है कि मुझे क्या हुआ है?
ओह कम ऑन मम्मी, डॉक्टर को फ़ोन नहीं किया क्या? मैं कर दूं?
हम्म, रहने दो, मैं अपने आप कर लूँगी।
Okay, as you wish mummy, bye, take care.
Okay mummy, Bye bye, मैं भी चला।
रवि, तुम कहाँ भागे जा रहे हो?
हाँ। ओ
तुमने क्या कसम खा रखी है मेरे पास बैठकर बात करने की?
नहीं मम्मी, ये बात नहीं है, मुझे कॉलेज के लिए देर हो रही है, शाम को बात कर लेंगे। Bye bye.
शाम को बात करने की नौबत कभी नहीं आई।
रेखा, ये वक्त है तेरे घर आने का? घड़ी में देखा क्या बजा है?
ओह कम ऑन मम्मी, मैं तो हमेशा इसी वक्त आती हूँ। पर आपको अब पता चला है, क्योंकि आजकल आप बाहर नहीं जाती ना। समझ में नहीं आता लोग बीमार होकर इतने चिड़चिड़े क्यों हो जाते हैं।
इसलिए कि बीमार को प्यार चाहिए, अटेंशन चाहिए।
ये आप कह रही हैं मम्मी? आपके ख्याल से तो डॉक्टर, दवा, फूल या बड़े बड़े गुलाबों का गुलदस्ता ही बीमार को अच्छा कर देने के लिए काफ़ी है। मम्मी, मैंने तो बीसियों बीमारियाँ इन्हीं के सहारे झेली थी।
तुम तुम कहना क्या चाहती हो?
कुछ भी नहीं मम्मी, पर आपकी इस रोज़ रोज़ की पूछताछ से अच्छा है मैं आपको खुद ही बता दूँ। मम्मी, मैं ऐसा कुछ नहीं कर रही जिससे आपको शर्मिंदा होना पड़े। हाँ, मैं अपनी हर शाम विनय के साथ काटती हूँ।
नहीं।
बहुत चाहता है वो मुझे। मम्मी, आप कहीं तो मिलाने ले आऊँ उसे?
वाह बक अप रेखा, ये हुई ना कोई बात। भाई मम्मी से बाद में मिलवाती रहना, पहले हमें तो दिखा दो अपने होने वाले जीजा जी को।
उफ, कितने बेशर्म हो गए तुम लोग। और रवि, तू ये सच समझकर रात के दस बजे कहाँ जा रहा है?
हम्म। Mummy, you are getting old, it is Saturday night today. अरे आज तो रात भर पार्टी चलेगी। Okay, see you in the morning, bye.
ठहरो रवि, तुम रोज रोज उस तरह आवारागर्दी नहीं कर सकते।
क्या
तुम समझते हो तुम्हारे सर पर कोई नहीं है?
ऐसा तो मैंने कभी नहीं कहा मम्मी। मेरे सिर पर एक पापा हैं जो मेरे सोकर उठने से पहले बाहर चले जाते हैं और मेरे सोने के बाद घर में घुसते हैं, जिनसे महीनों मेरी बातचीत नहीं होती। मेरे सिर पर एक मम्मी है जो ताशों, सोशलाइजिंग और शॉपिंग में इतनी व्यस्त रहती है कि कभी-कभी ये भी भूल जाती है उनके दो बच्चे भी हैं।
बंद करो उल्टी सीधी बकवास। माँ से जबान लड़ा तो शर्म नहीं आती तुम्हें?
डोंट गेट एक्साइटेड मम्मी, आपकी तबीयत ठीक नहीं है।
मेरी तबीयत की फिक्र तुम्हें कब से होने लगी? लेकिन एक बात कान खोलकर सुन लो, ये घर है रवि जिसे तुमने होटल समझ रखा है।
मैंने समझा नहीं है मम्मी, आपने बना दिया है। First class five star hotel, जहाँ मांगने से सब कुछ मिल जाता है, बस प्यार और अपनापन नहीं मिलता।
सारा दोष मेरा ही है, तुम्हारा कोई फर्ज नहीं। माँ बाप से इतना कुछ चाहते हो, खुद भी कभी कुछ दिया है किसी को?
देना सीखा ही कहाँ, सब कुछ उल्टा सीधा हो गया। इन थोड़े दिनों में जब से आप घर पर हैं कितनी बार झड़प हुई है हमारी। Tempers fly very high in this house mummy. अच्छा यही होगा कि मैं हॉस्टल में रहने चला जाऊँ। Yes, you can afford it. अब हम सबका बदलना बहुत मुश्किल है मम्मी, और लड़ने झगड़ने से कोई फायदा नहीं। मैं आपका दिल दुखाना नहीं चाहता, लेकिन अब हम इतने बिखर गए हैं, एक दूसरे से इतनी दूर चले गए हैं कि अब anyway I want to go, I want to go mummy, and live in the hostel. Please let me go.
तुम घर छोड़कर जाना चाहते हो? ले, लेकिन क्यों? ये घर भी तो तुम्हारा है रवि।
नहीं मम्मी नहीं, ये घर आपका है और इसे आपने जैसा चाहा बना दिया।
हर बात के लिए दोषी ठहराना तुम्हारी पुरानी आदत है रवि।
पता नहीं दोषी कौन है मम्मी, पर यह घर मुझे कभी घर जैसा नहीं लगा। इसे आप शानदार बंगला ज़रूर कह सकती हैं, लेकिन अब अब मैं यहाँ का अकेलापन और ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकता। इस घर की रूह को जमा देने वाली बर्फानी ठंडक मेरी नस नस में झंझनाहट पैदा कर रही है मम्मी। प्लीज़ प्लीज़ मुझे जाने दीजिए। शायद बाहर की गर्माहट, बाहर की गर्माहट मेरी आत्मा पर जमी हुई बर्फ़ को पिघला दे और मैं अपने अंदर जमे हुए कोहरे को चीर कर सुबह का सूरज देख सकूँ।
दोनों बच्चे घर छोड़ने की बात कर रहे हैं। राजी अभी वापस नहीं लौटा है। कितनी थकान, कितना अकेलापन महसूस हो रहा है। जी जी चाहता है मैं मैं भी चिल्ला चिल्ला कर कह सकूँ। मैं मैं भी जाना चाहती हूँ, मैं भी जाना चाहती हूँ, मैं भी जाना चाहती हूँ। कहाँ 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 कहाँ?